कैसे हो मेरे प्यारे दोस्तों, उम्मीद करता हूं सब खैरियत से होंगे। हम जब फूड M.D. में आपका सुआगत है, आज मैं आपको मुमफली के खाने के फायदे बताऊंगा। क्यूंकि सर्दियो का मोसम चल रहा है, सर्दियो के मोसम में मुमफली खाना सब को अच्छा लगता है। ठंडी में मुमफली खाने का मज़ा ही कुछ और है। सर्दियों में सबसे ज़्यादा मेवाओं में मुमफली को इस्तमाल किया जाता है मुमफली को गरीबों का बादाम भी कहते हैं मुमफली किसी भी मोसम में खा सकते हैं लेकिन खास तोर से ठंडी के मोसम में खाना पसंद करते हैं इसमें कोई सक नहीं मुम्फली में बेसुमार फायदे होते हैं किन सूर्तों में नुकसान का सबब बनती हैं किन लोगों को मुम्फली नहीं खानी चाहिए मुम्फली खाने के बाद कौन सी गलती नहीं करनी चाहिए मुमफली खाने के बाद किन किन चीजों का इस्तमाल नहीं करना चाहिए मुमफली खाने के अलावा इसका तेल भी निकाला जाता है बहुत से खानों में काम आती है मुमफली सारे मेवाव में सबसे सस्ती मेवा है मुमफली खाने में मजेदार लगती है और सरीर को बेसुमात ताकत देती है मुमफली विटामिन A, विटामिन B से भरपूर होती है और याद रहे विटामिन A कैंसर जैसी बीमारी को खतम करती है मुमफली एंटी अक्षिडन्स और इसमें फॉलाद भी पाया जाता है फॉलाद नया खून बनाने में मदद करता है मुमफली हमारे जिसम को प्रोटीन और मिनरल देती है मुमफली बिलिट प्रेसर और सूजन को कम करती है डोक्टरों का कहना है मुमफली अक्रोट और बादाम की तरह है जो लोग अक्रोड बादाम खरीद के नहीं खा सकते हैं और अक्रोड बादाम वाले फायदे उठा सकते हैं तिब्बी हिसाब से बहुत से फ़वाइद पाय जाते हैं उनमें से कुछ ये हैं मुमफली में प्रोटीन, कैल्सियम, विटामिन A, विटामिन B1, B6, फास फोरेस मुमफली कमजोर लोगों के लिए बहुत फायदे बंद है बोडी बिल्डर मुमफली जरूर खाया करें कैंसर वाले इंसान को मुमफली बहुत फायदा देती है मुमफली मैदे को और फैंपलो को बहुत ज़ादा फायदा देती है मुमफली वो इंसान भी खाया करें जिनके बाल दूटते हो ड्रैगनेंट लेडिस मुमफली से परेज करें हैलर्जी कर सकती है, अपने डोक्टरों से मजबरा लेके खा सकते हैं जिसको खारीस खुजली हो वहे मुमफली ना खाया करें मुमफली किन सूर्टों में नुकसान देती है भासी की सूरत में इसका इस्तेमाल ना करें क्यूंकि ये तेल से भरी होती है और मुमफली खाने के बाद पानी ना पिया करें इनके फैंपडों में प्रोबलम हो उनको भी नहीं खानी चाहिए 10 ग्राम मूमफली में बादाम, अंडे, माज से भी जादा प्रोटीन होता है बोडी बनाने के लिए बहुत जरूरी होता है प्रोजाना 100 ग्राम मूमफली जरूर खाया करें मूमफली कबच को खतम करता है मूमफली ऐसी मेवा है कि इसको हर कोई खाना पसंद करता है मैंने आपको मूमफली के फायदे भी बताएं और नुकसान भी बताएं और किन लोगों को नुकसान देगी वो भी बताएं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और आप हमारे चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर दें और अपने दोस्तों में सेर कर दें फूर्ट से रिलेटिड वीडियो आपके लिए मैं लाता रहूँगा फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में खुदा हापिस